हेलो बच्चों, सो, आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। बहुत बच्चों का रिक्वेस्ट था, बहुत बच्चों का डाउट रहता है इस टॉपिक में, जिसका नाम है adjustment in financial statement. Okay, class 11th हो CBSE बोर्ड के लिए या CHSE बोर्ड में यानी स्टेट बोर्ड में अगर क्लास ट्वेल्थ हो, वहां पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट विथ Adjustment है एंड इससे एक क्वेश्चन श्योर शॉट आता है सिक्स टू एट मार्क्स का, तो इसमें हमें मास्टरी होनी बहुत जरूरी है। तो आज की इस वीडियो में हम बहुत सारे Adjustment को डिस्कस करेंगे। हम Adjustment साथ डिस्कस करते करते देखो मैं बताऊंगा इसके अदर नाम से तुम्हें क्या देते हैं, इसकी मीनिंग क्या है, इसका दूसरा नाम क्या हो सकता है, एग्जाम में कैसे कंफ्यूज करता है, इसकी ट्रीटमेंट क्या होती है, इसकी entries क्या होती है, एज वेल एज हम हर एग्जाम्पल पे, हर Adjustment पे एक एग्जाम्पल भी सॉल्व करेंगे। सो, अगर आपने वीडियो पूरा देखा तो आपका मास्टरी होगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट के Adjustment पे। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम आते हैं कॉन्सेप्ट में कि देखो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में Adjustment होता क्या है, वाई Adjustment. तो अगर मान लो सपोज इसका कॉन्सेप्ट समझने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो हमारे पास एक स्टाफ काम कर रहा है जिसकी सैलरी है हजार रुपया पर मंथ। ओके, <clears throat> तो मुझे बताओ इसकी जो ईयरली सैलरी होगी वो कितनी हो जाएगी? तो सर इसकी ईयरली सैलरी बारह हजार होना चाहिए। ये बारह हजार हमारा एक्सपेंसेस है, ठीक है। <clears throat> हमने एक्रूअल कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ा था कि एक्सपेंसेस होना और पेमेंट होना दोनों अलग-अलग बात है। डेट ऑफ सेटलमेंट और date of entering the transactions दोनों अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। सो और एक्सपेंसेस इज ट्वेल्व थाउजेंड, वर्कर ने हमारे यहाँ पूरे बारह महीने काम किए, तो हमने एक्सपेंसेस उसकी सर्विसेज पूरे बारह महीने की यूज की, यानी we have incurred twelve thousand rupees. But मान लो दिया है सैलरी पेड, हमने सिर्फ सैलरी पे किया दस हजार। अब मुझे बताओ जब हम जर्नल एंट्री पास कर रहे होंगे तो हमें ट्रांजैक्शन क्या दिया है, सैलरी पेड टेन थाउजेंड दिया है, तो हमने इसकी एंट्री बना दी होगी। क्या पास की होगी, salary account debited to cash कर दिया होगा या बैंक कर दिया होगा टेन थाउजेंड। यस यस सर, समझ में आया? गुड। हाँ, ये दो हजार हमने अभी पेमेंट नहीं किया है, है ना, तो उसकी एंट्री क्या होगी बताऊंगा। अभी हम मैं तुम्हें कौन से बता रहा हूं फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, Adjustment की, सॉरी। अब मुझे बताओ जब हमने सैलरी का लेजर account ओपन किया होगा किसका लेजर ओपन क्या होगा? सैलरी का। तो इस लेजर account में हम लेजर कैसे बनाते हैं याद करो, हम लेजर बनाते वक्त जर्नल को प्रीफर करते हैं, जर्नल को देख के लेजर बनाते हैं। तो हमने सैलरी account में टू कैश लिखा होगा दस हजार, यस और नो। और जब इसको क्लोज किया होगा या बैलेंस किया होगा, generally nominal accounts are not balance, they are closed. बहुत बार हम बैलेंस शीट बनाने के लिए बैलेंस भी कर देते हैं। अब मुझे बताओ, जब हमने ट्रायल बैलेंस बनाया होगा, क्या बनाया होगा? ट्रायल बैलेंस, तो हमने कितना दिखा दिया होगा? तो ट्रायल बैलेंस कैसे बनाते हैं याद करो, हम ट्रायल बैलेंस बनाते हैं लेजर को देख के, याद है ना? तो ये बैलेंस जो यहां बैलेंस है वही तो हमने ट्रायल बैलेंस में डाला होगा। तो हमने कितना डाला होगा? सैलरी डाल दिया होगा दस हजार। अब जब हम profit loss, trading and profit और लॉस account बना रहे होंगे तो हमने यहां सैलरी कितना दिखाया होगा? टू सैलरी दिखा दिया होगा दस हजार। अब मेरा यह प्रश्न तुमसे है कि हमारा सैलरी का real income, sorry real expenses कितना हुआ? ट्वेल्व थाउजेंड, लेकिन हमने दिखाया कितना? टेन थाउजेंड। तो इससे हमने एक्सपेंसेस को कम शो कर दिया, तो हमारा प्रॉफिट क्या हो गया होगा? हमारा प्रॉफिट इन्फ्लेट हो गया, बढ़ गया होगा, है ना? यस और नो? बढ़ गया, गुड। अब इससे जो प्रॉफिट शो कर रहा हमारा ट्रेडिंग, ये ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस account, क्या ये करेक्ट है क्या? यस, यू आर करेक्ट। ये बैलेंस जो नेट प्रॉफिट शो करेगा प्रॉफिट लॉस, इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे वो करेक्ट नहीं होगा। क्यों करेक्ट नहीं होगा? Because we have not charged full expenses, we have omitted, we have forget, we have not recorded certain expenses, जैसे कि ये टू थाउजेंड है। तो क्या ये प्रॉफिट लॉस करेक्ट है? आंसर है नहीं। तो मुझे प्रॉफिट लॉस को करेक्ट करना है। अब मैं इसको कैसे करूं, करेक्ट करूं? तो इसका दूसरा तरीका देखो फटाफट ये है कि मैं यहां लिखूंगा सैलरी, ये कौन सा था? तो ये रॉन्ग वाला था, करेक्ट वाला कैसे करें? तो यहां सैलरी मैंने लिखा दस हजार और दो हजार जो सैलरी का एक्सपेंसेस तो हुआ बट हमने पेमेंट नहीं किया, and this is called outstanding expenses, याद होगा तुमको। तो मैं यहां पर आउटस्टैंडिंग, जिसको मैं शॉर्ट में ओएस लिख रहा हूं, दो हजार रुपया हम इसमें ऐड कर देंगे। अब देखो प्रॉफिट लॉस में ये एग्जैक्ट अमाउंट रिफ्लेक्ट हो गया। अब इससे क्या होगा, अब जो नेट प्रॉफिट आएगा वो करेक्ट आएगा, यस और नो।
अच्छा एक बात बताओ, ये जो आउटस्टैंडिंग सैलरी है फ्यूचर में इसे हमें पेमेंट करना है, करना है ना, और फ्यूचर में पेमेंट करना है यानी एक तरह की लायबिलिटीज है, तो ये बैलेंस शीट में भी आना चाहिए, और हमने बैलेंस शीट में इसको शो नहीं किया होगा तो हमारा बैलेंस शीट का पोजीशन भी रॉन्ग होगा, है ना। तो अगर हम Adjustment की मैं तुम्हें बात करूं तो Adjustment पहले बात करते हैं कि Adjustment क्या है। इस पूरे एग्जांपल को ध्यान से समझोगे तो व्हाट इज Adjustment, ये जो मैंने किया ना, ये जो मैंने किया, क्या जो ऐड किया ना, दिस इज Adjustment, ठीक है। सो आते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में कि Adjustment की अगर मैं तुमसे बोलूं कि मीनिंग क्या है, हालांकि हमें कभी एग्जाम में Adjustment की मीनिंग नहीं पूछेगा, लेकिन कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। तो it refers to recording all those items which has not recorded earlier or not reflecting in trial balance, जो ट्रायल बैलेंस में रिकॉर्ड नहीं हुआ। इसमें और क्या आता है, it also include rectifying and nullifying the errors, एक minute, rectifying the errors and nullifying its effect. मैंने क्या बताया, देखो मैंने ये बताया कि Adjustment का मतलब होता है उन सारे आइटम्स को रिकॉर्ड करना। किसको? उन सारे आइटम्स को रिकॉर्ड करना जो आइटम अभी तक रिकॉर्डेड नहीं है। कहां रिकॉर्ड नहीं है? ट्रायल बैलेंस में, या जो ट्रायल बैलेंस में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है उनको रिकॉर्ड करना ट्रायल बैलेंस में और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, दैट इज कॉल्ड Adjustment. ये उस, इसमें वो भी चीज आती है जो कि हमने कोई एरर्स कर दिया, उस एरर्स को ठीक करना और उसका इंपैक्ट, जो गलती था उस गलती का इंपैक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट से जीरो करना, नलिफाई करना, कैंसिल करना। फॉर एग्जांपल मान लो हमने एक फर्नीचर या हमने एक मशीनरी परचेज किया, उसके इंस्टॉलेशन में वेजेस पे कर दिया 5000, कितने? 5000 वेजेस पे कर दिया, और इस वेजेस को हमने इंक्लूड कर दिया वेजेस में। लेकिन याद रखो वेजेस किसी एसेट को, हमने पढ़ा था, किसी भी एसेट को एक्वायर करते वक्त या उसको पुट टू यूज करते वक्त जितने खर्चे होते हैं it is added in the cost of asset. तो ये 5000 कॉस्ट ऑफ एसेट में ऐड होना चाहिए, यानी it should be treated as कैपिटल एक्सपेंडिचर, बट हमने गलती से सिर्फ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रीट कर दिया, यानी वेजेस में इंक्लूड कर दिया। इससे क्या हुआ होगा? इससे हुआ होगा कि ग्रॉस प्रॉफिट कम जाएगा, ग्रॉस प्रॉफिट 5000 से कम होगा, वो ग्रॉस प्रॉफिट कारण नेट प्रॉफिट कम जाएगा, और जो हम डेप्रिसिएशन निकाले होंगे वो डेप्रिसिएशन कम निकलेगा मशीनरी पे। तो इसको मैं क्या करूंगा, वेजेस से माइनस करके मशीनरी में ऐड करना, ये भी एक Adjustment है। यानी यहां पर हम क्या कर रहे हैं, एरर्स को ठीक करना भी Adjustment है। आई होप मेरी बात समझ में आई। यस सर। तो क्यों करें Adjustment? नेक्स्ट प्रश्न उठता है कि सर हम क्यों करें Adjustment, या सॉरी क्यों करें वो तो बताऊंगा, पहले आते हैं इसका कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, सम इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ये चैप्टर पढ़ते हो तुमको ध्यान रखना है। देखो हर Adjustment का कम से कम दो इफेक्ट होगा। कितने इफेक्ट होंगे? दो इफेक्ट होंगे। सर दो इफेक्ट क्यों? क्योंकि याद करो हम double entry, double entry book keeping पढ़ रहे हैं, है ना, इसलिए हर एस्पेक्ट का, हर ट्रांजेक्शन का दो इफेक्ट, इंपैक्ट होगा, या बोल सकते हो डुअल कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं। एक जो इफेक्ट होगा उसको हम बोलते हैं, एक इफेक्ट होगा डेबिट साइड में और दूसरा इफेक्ट होगा क्रेडिट इफेक्ट। एक को बोलते हैं डेबिट इफेक्ट, एक को बोलेंगे क्रेडिट इफेक्ट। समझ में आता ही? और याद रखना जनरली ये कहां दिया होगा, आउटसाइड द ट्रायल बैलेंस दिया होगा। अगर आउटसाइड द ट्रायल बैलेंस दिया then it have two Adjustment. अगर, अगर इसकी जगह इनसाइड द ट्रायल बैलेंस दे दिया तो वो Adjustment नहीं है। याद रखना नाम पे मत जाना। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अगर मान लो ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया ये Adjustment है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया तो ये Adjustment नहीं है, इसके सिर्फ एक ट्रीटमेंट होंगे। अगर अंदर दिया तो कितने ट्रीटमेंट होंगे? ओनली वन Adjustment बोलो या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बोलो। ठीक है, समझ में आई बात? यस सर। अब अगर मैं तुमसे पूछूं कि वाई Adjustment इज नीडेड, तो इतना सा जो मैं तुम्हें समझाया एक चीज समझ में आ गया हो कि अगर Adjustment नहीं करेंगे तो प्रॉफिट हमारा प्रॉफिट अनट्रू होगा, ऑपरेटिंग रिजल्ट सही नहीं आएगा। दूसरा फाइनेंशियल पोजीशन गड़बड़ होगा। कैसे? देखो अभी जैसे हमने ऑपरेटिंग रिजल्ट का मतलब क्या हुआ, प्रॉफिट और लॉस को ऑपरेटिंग रिजल्ट बोलते हैं। फाइनेंशियल पोजीशन कहां से माउंट चलेगा, ये हमारा बैलेंस शीट से माउंट चलेगा। बैलेंस शीट रॉन्ग हो जाएगा अगर हम Adjustment नहीं करेंगे तो। जितने भी अनरिकॉर्डेड आइटम्स है वो रिकॉर्ड नहीं हो पाएंगे और हम एरर्स को रेक्टिफाई नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए क्योंकि हमें ट्रू प्रॉफिट लॉस जानना है, ट्रू फाइनेंशियल पोजीशन जानना है, अनरिकॉर्डेड आइटम्स को रिकॉर्ड करना है और एरर्स को रेक्टिफाई करना है, इसलिए सारा Adjustment करते हैं। आई होप मेरी बात समझ में आई। यस सर। तो आ जाते हैं फटाफट पहला Adjustment जिसका नाम है क्लोजिंग स्टॉक। अब मुझे जल्दी से बताओ क्लोजिंग स्टॉक का मतलब क्या होता है। तो मैं जैसे मैंने तुम्हें बताया कि पूरे टॉपिक्स में मैं तुम्हें पूरा कंप्लीट बताऊंगा इसका Adjustment. नंबर वन, मैं तुम्हें इसकी मीनिंग बताऊंगा सो दैट तुम्हें कंफ्यूजन ना हो, इसके दूसरे नाम क्या होते हैं वो बताऊंगा, इसकी एंट्री क्या होती है बताऊंगा, इसका Adjustment क्या होता है बताऊंगा, साथ में एक एक एग्जांपल करते जाएंगे। इतना सारा करने के बाद तुम्हारा कभी भी इसमें डाउट नहीं रहेगा, I assure you. Okay, so जो ईयर के एंड में हमारे पास स्टॉक बच जाता है, ठीक है, अगर मान लो हमारा ये गोडाउन है, इस गोडाउन में जितने भी स्टॉक होंगे उसको हम क्या बोलेंगे, क्लोजिंग स्टॉक, यानी स्टॉक जो ईयर के एंड में हमारे गोडाउन में, हमारे शॉप में, हमारे फैक्ट्री में है, ठीक है। <clears throat> बस एक चीज उसके पहले जानना है, याद रखना क्लोजिंग स्टॉक जो होता है ये हमें कभी-कभी इसका कॉस्ट प्राइस देगा, कभी इसका मार्केट प्राइस देगा। मार्केट प्राइस को और क्या बोलते हैं, एनआरवी बोलते हैं, जिस नेट रियलाइजेबल वैल्यू, जिसको शॉर्ट में एनआरवी बोलते हैं। बहुत बार कंफ्यूज करने के लिए दो वैल्यू हमको देता है, अगर दोनों वैल्यू दिया तो क्या करेंगे सर, हमेशा विच एवर इज लोअर लेंगे, ठीक है, क्या लेंगे, लोअर लेंगे। लोअर का मतलब छोटा वैल्यू लेंगे, ठीक है। क्यों सर, तो ये हमें बोलता है, याद करो प्रूडेंस कन्वेंशन बोलता है। क्या बोलता है कि फ्यूचर में होने वाले इनकम होने के बाद रिकॉर्ड करना, लेकिन फ्यूचर में होने वाले एक्सपेंसेस जो इस पीरियड से जो प्रेडिक्टेड, अ, लॉसेस है वो अभी से रिकॉर्ड कर लो। फॉर एग्जांपल मान लो कॉस्ट है एक लाख और मार्केट प्राइस है एक लाख पचास हजार, दो वैल्यू दिया है, तो तुम कौन सा वैल्यू लेने वाले हो, तो हम लेंगे एक लाख जो छोटा वैल्यू, ठीक है। ये वन मान लो दिया है कॉस्ट एक लाख और एम आर, कॉस्ट एक लाख, एनआरबी दिया है अस्सी हजार, इस बार कौन सा लोगे, तो छोटा कौन सा है एटी थाउजेंड, एटी थाउजेंड लेंगे। तो आई होप ये बात याद रहेगी। यस, एग्जाम में बहुत बार कंफ्यूज करने के लिए दो वैल्यू देते हैं, कौन सा लोगे, कॉस्ट और market price whichever is lower, जो छोटा होगा, ठीक है। अब आ जाते हैं क्लोजिंग स्टॉक। देखो इस बात पे डिपेंड करता है क्लोजिंग स्टॉक, बहुत बार एग्जामिनर हमारे साथ प्ले करता है और ये हो सकता है ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हो, हो सकता है ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया हो, तो अकॉर्डिंगली इसका ट्रीटमेंट डिफर करता है। अगर मान लो ये ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया है, यानी कि अपीयरिंग Adjustment का मतलब क्या हुआ, यानी कि given inside the trial balance, sorry sorry outside the trial balance, ठीक है। मान लो ये ट्रायल बैलेंस है, यहां ना देके क्लोजिंग स्टॉक बाहर दिया है, तो इसको बोलेंगे हम कि ये Adjustment में दिया है। अगर ऐसा दिया है तो इसके दो Adjustment होंगे, पहला ट्रेडिंग का क्रेडिट साइड और बैलेंस शीट का एसेट साइड, ठीक है। दिखा, पहला कहां आएगा, ट्रेडिंग का क्रेडिट साइड, ये फर्स्ट ट्रीटमेंट, और बैलेंस शीट का एसेट साइड। लेकिन अगर नॉट अपीयरिंग इन Adjustment होगा, इसका मतलब वो कहां दिया है, इसका मतलब ये दिया है ट्रायल बैलेंस के अंदर, यहां दिया है क्लोजिंग स्टॉक, तो कहां जाएगा, सिर्फ एक ट्रीटमेंट होगा। अगर Adjustment नहीं है तो ओनली वन ट्रीटमेंट, ठीक है। और क्यों ऐसा ट्रीटमेंट, क्योंकि ये ऑलरेडी परचेज से एडजस्ट हो गया होता है। कहां शो करेंगे, बैलेंस शीट का एसेट साइड में, ठीक है, ये एसेट साइड है। इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, तो closing stock account debited to trading account. बहुत बार स्पेशली स्टेट्स बोर्ड में, CHSE में हमें बहुत बार बोर्ड एग्जाम में सिर्फ चार या पांच एंट्री पूछ लिया Adjustment का, पूरा Adjustment करने नहीं दिया, एंट्री पूछ लिया, तो इसलिए एंट्री भी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो अब एक फटाफट एग्जांपल में आते हैं। मान लो ये ट्रायल बैलेंस है, अगर तुम स्क्रीन पे जो देख रहे हो, देख रहे हो, और क्लोजिंग स्टॉक कहां दिया है, देखो क्लोजिंग स्टॉक बाहर दिया है ना, ये क्लोजिंग स्टॉक कहां दिया, बाहर दिया, इसका मतलब ये एक Adjustment है क्योंकि ये बाहर दिया है। अब मुझे बताओ अगर बाहर दिया कितने ट्रीटमेंट होंगे, तो इसके हम दो ट्रीटमेंट करेंगे, पहला क्रेडिट साइड ऑफ ट्रेडिंग और asset side of balance sheet. देख लो, तो पहला आ गया, देखो ट्रेडिंग के ट्रेड साइड में आ गया बाय क्लोजिंग स्टॉक बोल के, और दूसरा कहां आ गया, बैलेंस शीट का एसेट साइड। एंट्री क्या हो गया, closing stock account debited to trading account, ठीक है, यहां अमाउंट डाल देंगे। आई होप मेरी बात समझ में आई, यस सर। अब <clears throat> अगर बैलेंस शीट के अंदर नहीं दिया तो, यानी बाहर दिया तो, जैसे देखो sorry balance sheet trial balance के अंदर दिया तो ओके, देखो यहां, यहां पर अगर ध्यान से देखोगे तो ये क्लोजिंग स्टॉक कहां दिया है, ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया है, इसका मतलब ये Adjustment है कि नहीं, तो ये Adjustment नहीं है, और Adjustment नहीं है तो क्या होगा, ओनली वन ट्रीटमेंट। सिर्फ एक जगह इसको डालेंगे, कहां? बैलेंस शीट का एसेट साइड। देखो यहां पर ट्रेडिंग में हमने इसको नहीं डाला, ठीक है, कहां डाला? बैलेंस शीट का एसेट साइड। आई होप समझ में आया। यस सर। अब देखो जितने भी हम आने वाले चार पांच Adjustment पढ़ने वाले हैं उसके लिए एक कॉन्सेप्ट जाना बहुत जरूरी है। उस कॉन्सेप्ट का नाम है एक्रुअल कॉन्सेप्ट, ठीक है। एक्रुअल कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि देखो एक पार्टिकुलर ईयर में जितने भी एक्सपेंसेस हुए इरेस्पेक्टिव ऑफ पेमेंट, कितना पेमेंट हुआ उसकी बात नहीं कर रहा हूं, उस पार्टिकुलर ईयर में जितने एक्सपेंसेस हुए, जितनी सर्विसेज तुमने ली, वो जितने एक्सपेंसेस इनकर्ड हुए, that should be recorded in financial statement. Similarly एक पार्टिकुलर ईयर में जितने इनकम हुए, मैं बोल रहा हूं जितने इनकम हमने अर्न किए, पेमेंट मिला या नहीं मिला वो मैटर नहीं करता, उनको टोटली रिकॉर्ड करना है। जैसे मान लो ये हमारा फर्स्ट ऑफ जनवरी है और ये है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, तो इस पीरियड के बीच में जितने भी खर्चे होंगे that should be recorded in books of account as an expenses और एज एन इनकम। इसके बाद जो हुआ उससे हमें मतलब नहीं है, उसको काट देंगे। इसके अंदर जो हुआ लेकिन पेमेंट नहीं हुआ उसको हम एड बैक कर लेंगे। जैसे देखो ये अकाउंटिंग है, मान लो एक्सपेंसेस है, इतना भी हमने पे किया, से हमने अभी तक एट मंथ्स का पे किया, हमारे पास एक स्टाफ काम करता है, सैलरी हमने एट मंथ्स का पे किया, लेकिन खर्चा कितना हुआ? देखो खर्चा तो टोटल हुआ है ना, यहां तक खर्चा हुआ। तो ये जो पार्ट है जो हमने पेमेंट नहीं किया लेकिन एक्सपेंसेस इसी साल का है, तो हमको उसी साल से मतलब इसको हम क्या बोलते हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। अगर आउटस्टैंडिंग इसी साल का बिलोंग्स टू करंट ईयर है, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको एड बैक कर लेंगे। सिमिलरली इस पीरियड के बाद अगर हमने कुछ पेमेंट किया, ये जो पेमेंट किया ये कमिंग ईयर का, तो इसको हम क्या करेंगे, माइनस, इसको क्या करेंगे हम, प्लस। मान लो हमारा इनकम रिसीव्ड इतना हुआ, लेकिन हमने इनकम कमाया पूरे साल में कमाया होगा, जो पैसा इनकम का नहीं मिला उसको हम बोलते हैं आउटस्टैंडिंग इनकम। इसी को हम और दूसरा वर्ड में क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एक्रूड इनकम। लेकिन हमें मान लो इनकम ज्यादा मिल गया, हमें सपोज मैं तुम्हें तुम्हें क्लास दे रहा हूं, तुमने 15 मंथ्स की सैलरी पे, फी पे कर दिया इंस्टेड ऑफ 12 मंथ्स, तो जो 3 मंथ्स का है वो आने वाले साल का है, तो इसको हम बोलेंगे प्री रिसीव्ड इनकम या इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। ठीक है, हमें हमेशा इस पीरियड से मतलब, इस पीरियड के जितने भी जो तुम ब्लैक में देख रहे हो, इस पीरियड में जो भी हमारे एक्सपेंसेस हुए, पेमेंट हुआ हो या नहीं हुआ हो, खर्चा हो गया पेमेंट नहीं हुआ तो हमको वापस ऐड करना है, ज्यादा पेमेंट कर दिया इस पीरियड के बाद का पेमेंट कर दिया तो तुम्हें डिडक्ट करना। हमें हमें डिफरेंट डिफरेंट इंफॉर्मेशन दिया होगा, इस पार्टिकुलर पीरियड का हमें इनकम और एक्सपेंसेस कैलकुलेट करना है, and that is called adjustment. ठीक है, तो फर्स्ट Adjustment नाम है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। तो इसका मीनिंग क्या होता है, वो सारे खर्चे जो हमारा हमने एक्सपेंसेस इनकर कर लिया, खर्चा कर लिया, लेकिन पेमेंट नहीं किया। ऐसा सोच सकते हो कि खर्चा तो इस साल हुआ, पेमेंट अगले साल करने वाले, कमिंग ईयर में करने वाले, that is called outstanding expenses. Sir exam में इसे और क्या क्या नाम से दे सकता है, तो चलिए एक बार, एक बार एग्जांपल देख लेते हैं। मान लो ये हमारा अकाउंटिंग ईयर है, क्या है? अकाउंटिंग ईयर है, ठीक है। हमारे स्टाफ की सैलरी, ये मान लो हमने सैलरी पे की फॉर एट मंथ्स, ये जो है फोर मंथ्स की सैलरी हमने पे नहीं की। अब देखो ये फोर मंथ्स की सैलरी हमने पे नहीं किया, वो बिलोंग तो इसी साल का करता है, तो हमारा टोटल खर्चा कितना होगा? जब मैं इस चीज को, ये ड्यू बट नॉट पेड, जिसको आउटस्टैंडिंग को मैं इस एक्सपेंसेस के साथ मर्ज करूंगा, क्या करूंगा? प्लस करूंगा, तब तो टोटल खर्चा निकलेगा। इसलिए ये हमारे खर्चे को बढ़ाता है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हमारे खर्चे को बढ़ाता है, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे एक्सपेंसेस में, ठीक है। इसके अदर दूसरे नाम से क्या एग्जाम में दे सकता है, तो इसको बोलते हैं एक्सपेंसेस पेबल दिया हो, ड्यू दिया हो, अनपेड दिया हो, समझ जाना इस सब का मतलब क्या है, इन सब का मतलब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस ही है। Adjustment क्या करेंगे, तो हमने जैसे पहले यहां देख लिया कि ये एडेड होगा, किससे ऐड होगा, रेस्पेक्टिव एक्सपेंसेस। रेस्पेक्टिव का मतलब जो एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग होगा। अगर मान लो वेजेस आउटस्टैंडिंग है तो वो ट्रेडिंग में आता है, ट्रेडिंग में जाके वेजेस से ऐड कर लेंगे। सैलरी बाकी है तो सैलरी कहां आता है, प्रॉफिट लॉस, वहां जाके ऐड कर लेंगे। तो पहला कहां आएगा, ट्रेडिंग में हम इसे ऐड कर देंगे, ठीक है, रेस्पेक्टिव एक्सपेंसेस से ऐड कर दिया हमने। और बैलेंस शीट का कहां आएगा, लायबिलिटी साइड में। एंट्री क्या हो गई, रेस्पेक्टिव एक्सपेंसेस बढ़ रहा है, याद करो कोई भी एक्सपेंसेस बढ़ने से डेबिट करते हैं, और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस लायबिलिटी है वो भी बढ़ा, इसलिए इसे क्रेडिट कर देंगे। लेकिन याद रखना कि अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हमें ट्रायल बैलेंस के अंदर दे दिया, ट्रैप करता है एग्जामिनर, अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर दे दिया तो ये ऑलरेडी एक्सपेंसेस से एडजस्टेड है और सिर्फ एक ट्रीटमेंट होगा कहां, बैलेंस शीट में, ये यहां पर और नहीं आएगा, ठीक है। एक एग्जांपल देखते हैं। मान लो सैलरी दिया है हमारे ट्रायल बैलेंस में ट्वेंटी टू थाउजेंड और बाहर में सैलरी बोला है आउटस्टैंडिंग एट थाउजेंड, ठीक है। तो क्या करेंगे, सैलरी कहां आता है, प्रॉफिट लॉस में आता है, उसके डेबिट में। तो हमने प्रॉफिट लॉस में देखो डेबिट में इस आउटस्टैंडिंग को, इस आउटस्टैंडिंग को हमने ऐड कर दिया है ना। बाईस हजार की सैलरी अंदर वाली थी, ये सैलरी ये वाली है और ये एट थाउजेंड ये वाला है, ठीक है। मेन कॉलम में डाल देंगे, कितना डाल देंगे, थर्टी थाउजेंड। बैलेंस शीट में आउटस्टैंडिंग सैलरी बोल के हम डाल देंगे ये वाला सेकंड ट्रीटमेंट, ये है first treatment, second treatment. Entry क्या हो जाएगा, salary account debited to outstanding salaries कितनी, एट थाउजेंड। समझ में आई बात? यस सर। तो नेक्स्ट आ जाते हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस का मीनिंग क्या होता है, वो सारे एक्सपेंसेस जो हमने आने वाले साल का कमिंग ईयर का पेमेंट का अगर इस साल कर दिया, that is called prepaid expenses. In other words all those expenses which have been paid but not yet due और नॉट येट इनकर्ड, या एक्सपेंसेस पेड इन एडवांस, ठीक है। अगेन जैसे देख लो एग्जांपल में देखेंगे तो ये मान लो हमारा अकाउंटिंग ईयर है, ये है फर्स्ट जनवरी, तुम इसे थर्टी फर्स्ट, फर्स्ट अप्रैल भी ले सकते हो, और ये है थर्टी फर्स्ट दिसंबर। तो यहां से यहां तक हमारा एक्सपेंसेस, हमको इसी एक्सपेंसेस से मतलब है। लेकिन हमने क्या किया, एक्सपेंसेस देखो ईयर के बाद भी पे कर दिया, ये जो एक्सपेंसेस है हमने एक्स्ट्रा पे कर दिया। अब ये एक्सपेंसेस किस साल को बिलोंग करता है, तो ये आने वाले साल को बिलोंग करता है। मान लो हमने सैलरी पे कर दिया से फिफ्टीन थाउजेंड, कितने महीने का, पंद्रह महीने का हजार करके सैलरी पे कर दिया, लेकिन हमें मतलब किससे, इसका मतलब तीन हजार एडवांस पे किया है। अब इस तीन हजार को मुझे एक्सपेंसेस कम करना पड़ेगा ना, ये ज्यादा मैंने पेमेंट कर दिया है, तो इसीलिए क्या करेगा, ये हमारे एक्सपेंसेस को कम करता है, ठीक है। तो इसे हम डिडक्ट करते हैं एक्सपेंसेस से। इसका दूसरा नाम क्या दे सकते हैं एग्जाम में, इसको बोलते हैं unexpired expenses, advance expenses, expenses paid but not due etcetera. Adjustment क्या होगा, तो ट्रेडिंग पीएल में respective expenses, what do you mean by respective expenses, जो एक्सपेंसेस का प्रीपेड दिया होगा। अगर रेंट मान लो प्रीपेड है तो रेंट से माइनस करेंगे, सैलरी प्रीपेड है सैलरी से माइनस करेंगे, ठीक है, उससे इसको लेस कर देंगे, ठीक है। और बैलेंस शीट में क्योंकि इसका हमने बेनिफिट लेना बाकी है, फ्यूचर बेनिफिट मिलेगा, इसलिए बैलेंस शीट का एसएचआर डाल देंगे। और एंट्री क्या होगी, तो एंट्री होगी prepaid expenses account debited to respective expenses. Respective मतलब बताया जिस जो एक्सपेंसेस बाकी है, या एक्सपेंसेस लिखोगे तब भी चलेगा, ठीक है। अगर मान लो प्रीपेड एक्सपेंसेस कहां दिया है सर, अगर ट्रायल बैलेंस के ट्रायल बैलेंस के अंदर दे दिया तो इसे हम सिर्फ कहां डालेंगे, बैलेंस शीट में। ये हमारा एक्सपेंसेस Adjustment नहीं है। एक एग्जांपल देख लेते हैं। मान लो वेजेस दिया है ट्रायल बैलेंस के अंदर पच्चीस हजार, बाहर में बोला है कि अनएक्सपायर्ड वेजेस से पांच हजार, ठीक है। तो वेजेस कहां आता है, याद करो ट्रेडिंग में आता है, इसलिए हमने ट्रेडिंग में वेजेस डाला पच्चीस हजार और पांच हजार इसे हम माइनस कर देंगे अनएक्सपायर्ड वेजेस बोल के। मेन कॉलम में कितना डाल देंगे, ट्वेंटी थाउजेंड, और बैलेंस शीट में हम कितना डाल देंगे, अनएक्सपायर्ड वेजेस बोल के पांच हजार डाल देंगे, ठीक है। एंट्री क्या हो गया, तो अनएक्सपायर्ड वेजेस या prepaid wages account debited to wages. समझ में आई बात? यस। तो नेक्स्ट आ जाते हैं अक्रूड इनकम, मतलब होता है वो सारे इनकम जो हमने अर्न कर लिया है इस साल का लेकिन मिला नहीं। फॉर एग्जाम्पल ये मान लो ईयर है हमारा, ये अकाउंटिंग ईयर फर्स्ट अप्रैल और ये है थर्टी फर्स्ट मार्च। तो हमें इनकम मिला ये चार महीने का इनकम मिलना बाकी है। देखो ये जो चार महीने का बाकी है ये इसी साल को बिलोंग करता है ना, है ना, इसको बोलेंगे ड्यू बट नॉट रिसीव्ड, ये इस साल को ही बिलोंग करता है। तो अगर मुझे कंप्लीट यहां से लेके यहां तक अगर इनकम जाननी होगी तो मैं इसको क्या करूंगा, इसमें लाके प्लस करूंगा, इसकी वजह से मेरा इनकम क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो देखो हमारा इनकम बढ़ा इसलिए ऐड कर देंगे इनकम में, तब तो मेरा इनकम बढ़ेगा। तो Adjustment क्या हो गया, ट्रेडिंग पीएल के, स्पेशली पीएल के क्रेडिट साइड में इसको हम ऐड करेंगे रेस्पेक्टिव इनकम से, और क्योंकि एसेट है फ्यूचर बेनिफिट मिलना बाकी है तो इसे हम बैलेंस शीट का एसेट साइड शो कर देंगे। एंट्री क्या होगा, accrued income account debited to respective income. लेकिन अगर बैलेंस शीट के सॉरी ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया तो हम सिर्फ एक ट्रीटमेंट करेंगे, बैलेंस शीट में डाल देंगे। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, सॉरी एग्जांपल पे आते हैं। इंटरेस्ट मान लो दिया थर्टी थाउजेंड क्रेडिट साइड में और बाहर बोला कि अक्रूड इंटरेस्ट एट थाउजेंड, तो क्या होगा, इंटरेस्ट कहां आता है, पीएल के क्रेडिट साइड में। देखो बाई इंटरेस्ट पीएल के क्रेडिट साइड में लिख दिया और एट थाउजेंड हम ऐड कर दिए, यानी कि ये हमने क्या किया, ये पहला Adjustment किया, ऐड कर दिया। दूसरा क्या करेंगे, बैलेंस शीट का एसेट साइड में हमने शो कर दिया। तो देखो ये हो गया दूसरा adjustment, entry accrued interest to interest. Clear. Next आते हैं इनकम रिसीव इन एडवांस। तो इनकम रिसीव का मतलब हुआ कि हमने आने वाले साल का इनकम इसी साल मिल गया, इस साल मिला से मुझे मिला पचास हजार इंटरेस्ट, दस हजार आने वाले साल का है, तो मुझे इस साल से मतलब है, इस साल का इनकम कितना हुआ, पचास से दस आने वाले साल का मुझे माइनस करना पड़ेगा, तो कितना होगा चालीस। जैसे देखो पहले तो मीनिंग देख लेते हैं, वो सारे income which have been receive जो मिल तो गया करंट ईयर में, लेकिन है किस साल का, अभी तक हमने अर्न नहीं किया, या आने वाले साल का है। जैसे कि ये हमारा अकाउंटिंग ईयर है, इसमें देखो हमें पैसा एडवांस मिल गया, ये जो हमें एक्स्ट्रा पैसा मिला, ठीक है, ये किस साल का है, तो ये प्री रिसीव्ड है और आने वाले साल का है। हमको किससे मतलब होता है, हमको इसी पीरियड से मतलब होता है। और ट्रायल बैलेंस में जो हमें रिसीव दिया होगा, टोटल दिया होगा, यहां तक का दिया होगा, तो ये हमें क्या करना होगा, माइनस, तभी तो इस साल का निकलेगा। ट्रायल बैलेंस में याद रखना पूरा दिया होगा, तो हम पिछले मतलब आने वाले साल का जो पैसा है उसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो ये हमारा इनकम कम कर रहा है इसलिए इसको डिडक्ट कर देंगे। Adjustment क्या होगा, नंबर वन, प्रॉफिट लॉस के क्रेडिट साइड में रेस्पेक्टिव इनकम से माइनस और बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में इसको शो कर देंगे एज ए लायबिलिटीज। ठीक है, इनकम क्या होगा, क्योंकि इनकम कम हो रहा है और इनकम कम होने से क्या होता है, डेबिट, तो respective income account debited to income received in advance. एक अगर ये income received advance trial balance के अंदर दिया तो सिर्फ एक ट्रीटमेंट कहां, बैलेंस शीट का लायबिलिटी साइड, क्योंकि ऑलरेडी वो एडजस्ट इनकम से हो गया है। एग्जाम्पल, मान लो कमीशन दिया है थर्टी थाउजेंड और बाहर बोला है कि कमीशन रिसीव एडवांस एट थाउजेंड है, तो क्या करेंगे, प्रॉफिट लॉस में कमीशन आता है क्रेडिट साइड में डाल दिए, और इस कमीशन रिसीव इन एडवांस को हमने क्या किया, माइनस कर दिया, यानी कि देखो ये पहला ट्रीटमेंट किया। दूसरा क्या करेंगे, बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में इसको शो कर देंगे। ठीक है, entry commission account debited to commission received in advance. Hopefully समझ में आया। यस सर। नेक्स्ट आते हैं डेप्रिसिएशन। याद करो डेप्रिसिएशन का मीनिंग क्या होता है, एक एसेट को यूज करने से, वेयर एंड टीयर से, पैसे टाइम से जो एसेट के वैल्यू कम होती है, जिसको रिटर्न ऑफ करते हैं, कौन सा एसेट, फिक्स एसेट को, उसको बोलते हैं डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन क्या है, it is a permanent, not temporary, permanent and gradual continuous decrease in the economic value of assets. Fix asset, कौन सा एसेट, एक्सेप्ट लैंड। क्यों, due to wear and tear, passive time etcetera. ठीक है, इसकी और क्या नाम दे सकता है इसको, अमोर्टाइजेशन, रिटर्न ऑफ। याद करो अमोर्टाइजेशन का मतलब क्या होता है, जब इनटेंजिबल एसेट को रिटर्न ऑफ करते हैं that is called amortization, but accounting treatment adjustment same होता है। या रिटर्न ऑफ करना, इससे क्या होता है, हमारा एसेट देखो कम होता है। अब देखो यहां तक हमारा फिक्स एसेट है, ठीक है, मान लो इतने पार्ट को हमने रिटर्न ऑफ कर दिया तो एसेट कम होगा, देखो एसेट कम हो गया, ये एसेट को डेप्रिसिएशन कम कर देता है। नंबर वन, ये खर्चा भी है और एसेट को कम कर रहा है। खर्चा इसलिए कहां आएगा, पीएल के डेबिट साइड में, ठीक है, टू डेप्रिसिएशन का डाल देंगे और बैलेंस शीट में रिस्पेक्टिव एसेट से इसको माइनस कर देंगे। आई होप समझ में आई। एंट्री क्या हो गई, depreciation account debited to fix asset. अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया तो क्या करेंगे, सिर्फ एक ऐसे, एक ट्रीटमेंट करेंगे, बैलेंस शीट में डाल देंगे।